नमश्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल देशी नुश्खे में आपका स्वागत है आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं खाने की चीजों को अगर वो बच जाती है तो उसको दुबारा इस्तिमाल कैसे कर सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वी अबली सबजी का पानी है ऐसे में कई लोग इन चीजों को फेक देते हैं लेकिन ये चीजे भी काफी फाइदे मन्द होती हैं इनके अंदर कुछ सारे पॉस्टिक गुर्ण होते हैं आईए हम आपको बताते हैं कि आप बची हुई चीजों को दुबारा किस तरह इस्तमाल क कर सकते हैं चावल उबलने के बाद जो मार बच जाता है उसमें नीबू का रस मिलाकर अपने बालों में लगाए इससे आपके बाल चमकदार और मिलाइम हो जाएंगे अगर किसी को दस्त लगे तो उन्हें चावल की पानी में शहद मिलाकर दें इससे काफी आराम मिलता है के बचे हुए पानी से आटा गुथ ले इस आटे की पूडिया बनाए ये खान में काफी स्वादिस्थ लगती हैं अगर आप मिक्स वेज कटलेट बना रहे हैं और सबजी उबलने के बाद पानी बच गया है तो उसे फेके नहीं आप उस पानी के सूप में या दाल पकने म इस्तिमाल कर सकते हैं जिससे डाल का टेस्ट और भी ज्यादा बढ़ जाता है तो दोस्तों आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये टिप्स आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आयो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अ आपके मन आपको आने वाले सभी महतपूर्ड वीडियो मिलते रहें मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार